दोस्तों नमस्कार। आज हमारे इस video में मैं आपको जानकारी दूंगा कि अगर आपके PuppyMittikhaane लग गए हैं तो उन्हें कैसे छुड़वाएं, कौन सी ऐसी दवा दें, कौन सा ऐसा तरीका इस्तेमाल करें जिससे कि हमारे PuppyMittikhaana छोड़ दें। तो फ्रेंड्स, video शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक अपील करना चाहूंगा कि जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, यानी जो लाल रंग वाला सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसका रंग परिवर्तन नहीं किया है, वो प्लीज कर लें, क्योंकि आगे जितने भी वीडियोस आने वाले हैं वो इसी विधि से आपको मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, video में बढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है वो कारण है पेट में कीड़ों का। यानी अगर आपके puppy के पेट में कीड़े हैं तो वो रेत खाएगा। तो उसके लिए हमें कौन सी दवा देनी है? देखिए, मार्केट में कई प्रकार की पेट के कीड़ों की दवाएं मिलती है पपीज के लिए, जिनमें से जो सबसे बेस्ट है वो मैं आपको बता देता हूं, ड्रोंटाल puppy. ये ड्रोंटाल puppy सिरप आती है, इसके अलावा कीवो puppy सिरप भी आती है, इजी पेट सिरप भी आती है। तो इनमें से कोई सी भी आप एक सिरप लेके आ जाएं और वो हमें एक किलो पे एक एम एल, यानी आपका puppy अगर एक किलो का है तो हमें एक एम एल देनी है, अगर दो किलो का है तो दो एम एल देनी है। रात को सोते समय जब आप उसको शाम का खाना दे रहे हैं थोड़ा जल्दी दे दें। और रात को सोते समय, यानी कि मेन टारगेट क्या है, टारगेट ये है कि इस दवा को देने से दो घंटा पहले और दो घंटा बाद हमें उससे कुछ भी खिलाना पिलाना नहीं है, ताकि उसकी डिवॉर्मिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से हो जाए। तो पहला काम डिवॉर्मिंग का हो गया। दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है फ्रेंड्स विटामिन्स और मिनरल्स की कमी। अब विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हम कैसे दूर करेंगे, उसके लिए देखिए मार्केट में कई प्रकार के सिरप मिलते हैं, जिनमें से जो सबसे अच्छा सिरप है वो है जिपविट सिरप। जिपविट सिरप, इसमें विटामिन ए भी है, बी भी है, सी भी है, डी भी है, ई भी है, के भी है, यानी कई प्रकार के ऐसे विटामिन्स है जो हमारे dog की ग्रोथ के लिए जरूरी है। कैल्शियम हो गया, मिनरल्स हो गए, वो अगर कम मिलेंगे, यानी उनकी कमी हमारे puppy के शरीर में हो गई है, तो वो रेत खाना शुरू कर देगा। और इजी इसका मेथड है, यानी हमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये भी <clears throat> जो ड्रोंटाल puppy मैंने आपको बताया था डिवॉर्मिंग, वो सिर्फ हमें एक ही बार करनी है पंद्रह दिन से, यानी पहले डिवॉर्मिंग करने के बाद आप पंद्रह दिन बाद उसकी डिवॉर्मिंग करेंगे दूसरी, उसके बाद और पंद्रह दिन बाद करेंगे, ऐसा तीन महीने तक तो पंद्रह पंद्रह दिन चलेंगे, उसके बाद डेढ़ डेढ़ महीना आ जाएगा, उसके बाद तीन तीन महीने आ जाएंगे। तो मेनली डिवॉर्मिंग के बाद हम जो जिफिट सिरप देंगे, इस सिरप की मात्रा हमें दो एम एल हमारा puppy मान लीजिए दो किलो का है तो हम दो एम एल देंगे। अगर एक किलो का है तो एक एम एल देंगे। अगर दस किलो का है तो पर डे हम दस एम एल देंगे। अगर बीस किलो का है तो उसे भी आप दस एम एल दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब बड़ा हो जाएगा दस बीस किलो का तो एडल्ट अवस्था में पहुंच जाएगा, लेकिन ये जिपिड जो है वो एडल्ट अवस्था में भी काम करेगी। यानी हमें दो दो एम एल ये दवा दो किलो का puppy के लिए दो एम एल देनी है। और जो भी फीड आप दे रहे हैं, जो भी खाना उसे आप दे रहे हैं, उस खाने में मिला दें, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा अगर ये सिरप आपको नहीं मिल रही है तो कोई भी dog के लिए जो मल्टीविटामिन की सिरप आती है वो प्लीज़ ले आए। ऐसा ना हो कि ये नहीं मिली तो दूसरी लाएंगे नहीं, नहीं, आप दूसरी भी ला सकते हैं। इसके अलावा अगर ये सिरप आपको नहीं मिल रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूंगा, आप लिंक में मदद से भी अच्छे अच्छे जो भी सिरप्स है वो ला सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगले कारण की तरफ। अगला कारण होता है फ्रेंड्स खाने का। यानी हम क्या करते हैं, जो भी अपने घर पे जो puppy लेके आए हैं उसके खाने का प्रॉपर ध्यान नहीं रखते। यानी उसके लिए जो खाने की चीजें फिक्स बनी हुई है वो नहीं दे करके और दूसरी चीजें देने लग जाते हैं। कई जो गांव में लोग हैं वो रोटी देने लग जाते हैं, दूध देने लग जाते हैं, या कई चीजें जो हम खाते हैं वो देने लग जाते हैं, जो कि छोटे puppy के लिए नुकसानदायक हो सकती है। यानी वो हमें नहीं खिलानी है। विशेष तौर से अगर हमारा puppy मिट्टी खाने लग गया है तब तो इन सभी चीज़ों को बंद कर देना है। और मार्केट में एक puppy स्टार्टर फूड आता है, कोई कंपनियों के आते हैं, आप किसी भी कंपनी का ले आए, यहाँ मैं भी किसी कंपनी का नाम भी ले लूँगा, किसी भी कंपनी का आप ले आए कि सारे फूड बेस्ट है। किसी भी अच्छी कंपनी का puppy स्टार्टर फूड आप ला करके और अपने puppy को कम से कम चार बार फीडिंग करवाएं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हर फूड के ऊपर नाम लिखा हुआ रहता है, मात्राएं लिखी हुई रहती है, पूरा शेड्यूल लिखा हुआ रहता है वजन के हिसाब से, तो वो हमें प्रॉपरली फॉलो करना है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी विषय है। क्यों? क्योंकि छोटे puppy को हम अंट संट कुछ भी देते रहते हैं तो वो उसके लिए नुकसानदायक होते हैं और वो मिट्टी खाने लग जाता है। इसके अलावा मान लीजिए आप जो puppy स्टार्टर फूड है उसे मॉइस्चर करके देना चाह रहे हैं, या कई पेट ओनर्स है जो मिल्क देना पसंद करते हैं, तो उनके लिए मार्केट में मिल्क रिप्लेसर मिलता है। मिल्क रिप्लेसर किसी भी अच्छी कंपनी का ले आए और वो ला करके आप अपनी puppy को देना शुरू कर दें ताकि वो मिट्टी खाना छोड़ देगा। इसके अलावा कुछ ऐसे काम भी है, जैसे मान लीजिए आपने अपने dog या puppy को मिट्टी खाते हुए देखा है तो उसे रोकें, उसे मना करें, अपनी भाषा में उसे नो सिखाएं। क्यों? क्योंकि आपने अगर शुरुआत में ध्यान नहीं दिया, या एक प्रॉपर वे ये भी हो सकता है कि अगर मिट्टी में वो जा रहा है तो उसे रोकें, क्योंकि हम आपको रिकमेंड करते हैं कि कम से कम तीन महीने का जब तक puppy नहीं हो जाता जब तक उसके पूरे वैक्सीनेशन कंप्लीट नहीं हो जाते तब तक हमें उसको घर से बाहर नहीं निकालना है, यानी घर से बाहर की जो मिट्टी है वो उसे नहीं दिखानी है। इसके अलावा घर पे भी अगर मिट्टी है तो आप कोशिश करें कि बच्चा मिट्टी में ना जा पाए। उसके बावजूद अगर जाता है, आप खाते हुए देखते हैं तो उसे मना जरूर करें, यानी उस पर विशेष अटेंशन रखें, उसका ध्यान रखें। उसको लगना चाहिए कि हाँ मेरे ऊपर विशेष ध्यान दिया जा रहा है या मैं इनसे पर्सनली अटैच हूं। तो उससे क्या है, फिर धीरे धीरे वो आपका कहना भी मानेगा। अगर इन बातों का आपने ध्यान नहीं दिया, जो सारी बातें मैंने आपको बताई है, अगर इन बातों का आपने ध्यान नहीं दिया तो जो रेत चाट रहा है, क्योंकि dog की क्या है, शुरुआत में लिकिंग की आदत होती है और वो लिकिंग करते करते रेत चाटता है, और अगर पेट में कीड़े हैं तो फिर वो रेत चाटेगा तो रेत अंदर जाएगी तो और कीड़े पनपेंगे। यानी ये एक दूसरे से अल्टरनेट चलता है। अगर कीड़े हैं तो रेत खाएगा और रेत खाएगा तो कीड़े ज्यादा पनपेंगे, यानी कंटिन्यूअसली ये साइकिल जो है वो चलता रहेगा और ये साइकिल एक आदत बन जाता है। यानी बाद में जब क्या होगा, जैसे पहले उसके अंदर कीड़े हैं, उसने रेत खाई, उसे संतुष्टि मिली, और वही संतुष्टि अगर लंबे टाइम तक उसे मिलती रही, जो कि पेट के कीड़ों की वजह से मिल रही है, फिर हमने अगर कीड़े भी मार दिए तो वो संतुष्टि उसकी आदत बन जाएगी। और एक बार अगर रेत खाने की, मिट्टी खाने की आदत puppy को पड़ गई तो फिर वो लाइफ टाइम खराब कर देगी। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि मैंने ये जो चीज़ें बताई है उन सभी चीज़ों को आपको फॉलो करना है ताकि आपका puppy मिट्टी ना खाए।